आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या करना है हमको, cos A plus B plus sin C equals to sin A plus B minus cos C। तो आपको प्रूफ करना है ये L H S equals to R H S, ठीक है। तो हम एल एच एस लेके चलते हैं। देखो एल एच एस में एक्सप्रेशन गिवन आपको cos A plus B plus sin C, ठीक है। हमको इसको इसके इक्वल प्रूफ करना है। अब देखो हमको पता है किसी भी एंगल में अगर दो तीन एंगल है अपने ट्रायंगल के A plus B plus C, उनकी वैल्यू होती है वन एट्टी डिग्री। ये अपने ट्रायंगल के तीन एंगल है, तीनों मिला के वन एट्टी के इक्वल है। तो यहाँ से हम ए प्लस बी की वैल्यू अगर देखें तो वो हो जाएगी वन एट्टी माइनस सी के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ से हम ए प्लस बी की वैल्यू पुट कर देंगे और अगर हम यहाँ से हम एंगल सी की वैल्यू देखें वो हो जाएगी one eighty minus A plus B, वो इसमें पुट कर दूंगा मैं, ठीक है, सी की जगह पे। अब देखो यहाँ पर क्या मिल जाएगा, cos of A plus B की जगह आ जाएगा one eighty minus C plus sine of, अब सी की जगह पर आ, ठीक है। अब देखो कोस पाई माइनस थीटा कितना होता है, cos one eighty minus theta होता है मेरा माइनस का कोस थीटा, तो माइनस का कोस सी आ जाएगा ये, plus sine pi minus theta कितना होता है, साइन थीटा, तो ये आ जाएगा साइन का ए प्लस बी, यानी ये आ जाएगा साइन में ए प्लस बी, और एक्सप्रेशन क्या मिल गया आपको, sine A plus B minus cos C के बराबर, ठीक है। और आर एच एस क्या था अपना, यही था sine A plus B minus cos C, तो यानी ये किसके इक्वल आ गया मेरा, आर एच एस के इक्वल, ठीक है। सिंपली बस हमने क्या यूज़ करा है, हमने आइडेंटिटी यूज़ करी है कि कोस पाई माइनस थीटा जो होता है, यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं, कोस पाई माइनस जो थीटा होता है वो होता है माइनस कोस थीटा, और इसी तरह से साइन पाई माइनस थीटा जो होता है अपना वो होता है साइन थीटा, क्योंकि पाई माइनस थीटा अपने सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है और सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, कोस नेगेटिव होता है। Okay, thank you friends.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।